यहां किसान सांप की खेती से करोड़ों की कमाई कर रहे हैं। दोस्तों, हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है, जहां का मुख्य उत्पादन और कमाई खेती और फार्मिंग से ही होती है। साथ ही कुछ लोग जानवरों को भी पालकर अलग-अलग तरह से उनका व्यापार करते हैं, जैसे मछली पालन, चिकन फार्मिंग, गाय भैंस पालना, ये सब भी किसी न किसी प्रकार से व्यवसाय का हिस्सा बन जाता है। लेकिन दोस्तों, एक देश ऐसा है जहां के लोग खेती और पशुपालन से ऊब गए हैं, इसलिए वो अब ऐसे जानवरों की फार्मिंग करने में लगे हैं जिसे अगर हम पास से देख लें तो हम अपनी मौत को अपने करीब देखने लगते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दुनिया के कुछ खतरनाक और सबसे जहरीले जानवरों में से एक सांप की। दोस्तों, सांप आज के समय में महज एक जहरीला जानवर ही नहीं बल्कि पैसों से मालामाल कर देने वाला जीव बन चुका है और इसका सबसे ज्यादा फायदा मिल रहा है चीन को। चीन के लोग चमगादड़ खाते हैं, कुत्ता भी खाते हैं। इनके यहाँ चार पैरों वाली कुर्सी टेबल को छोड़ सब कुछ खाया जाता है। दुनिया में यह देश कोरोना महामारी को लेकर पहले ही बदनाम है। ये तो वो सारी बातें हैं जिनके बारे में सारी दुनिया को पता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि चीन के लोग जहरीले सांपों की खेती भी करते हैं? ये बात सुनकर आपको जरूर झटका लगा होगा। तो आइए जानते हैं चाइना के लोग क्यों हर तरह की फार्मिंग को छोड़कर सांप की खेती करने में लगे हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम सांपों के बारे में कुछ अहम बातें जान लेते हैं ताकि इस विषय को आसानी से समझा जा सके। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया में सांपों की 3000 से अधिक प्रजातियां हैं, जिनमें से लगभग 600 विषैले और 200 से अधिक को चिकित्सक के रूप में महत्वपूर्ण माना जाता है। वैसे तो दुनिया में सांपों की एक से बढ़कर एक प्रजाति मौजूद है जिन्हें उनके जहर के हिसाब से आंका जाता है। यानी कुछ सांप कम जहरीले होते हैं तो कुछ इतने जहरीले होते हैं कि अगर एक बार वो किसी को काट लें तो इंसान का बचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। जैसे king cobra, Russell viper, Indian krait और रैटल snake. ये दुनिया के सबसे जहरीले सांप माने जाते हैं जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। भले ही ये सांप आकार में छोटा होता है, लेकिन इसके काम काफी बड़े हैं। इसके एक डंक में 100 मिलीग्राम तक का जहर होता है, जो इतना घातक होता है कि एक साथ 100 लोगों को मौत की नींद सुला दे। इसका जहर न्यूरोटॉक्सिक होता है। बताते हैं कि एंटीवेनम बनने से पहले यह घातक सांप किसी को काट लेता तो उसकी जान किसी भी सूरत में नहीं बचाई जा सकती थी। इंसान की मौत निश्चित थी। सांप को अन्य जीवों से जुदा करने वाली एक बात यह भी है कि जहां अधिकांश जीव अपने शिकार को चबाकर खाते हैं, वहीं सांप ऐसी प्रजाति है जो शिकार को खाता नहीं बल्कि सीधे निगल जाता है। इतना ही नहीं, सांप अपने से बड़े जीवों को भी निगलने की ताकत रखते हैं। ज्यादातर सांप छिपकली, मेंढक, छोटे पक्षी और चूहों को अपना भोजन बनाते हैं, लेकिन अफ्रीका में पाए जाने वाला अजगर छोटी गाय तक को आराम से निगल जाता है। नेशनल ज्योग्राफी के अनुसार सांप एक बार में अपने से 70 से 100% बड़े शिकार को बड़े ही आराम से निगलने का दम रखता है। ऐसे में क्या आप सोच सकते हैं कि कोई इस खतरनाक जानलेवा और घातक शिकारी की भी फार्मिंग कर सकता है? लेकिन चीन एक ऐसा देश है जहां सांप की फार्मिंग की जाती है। यहाँ एक ऐसा अनोखा और विचित्र गांव है जहां अनाज, सब्जियां और फल की खेती के बजाय सांपों की खेती की जाती है।
चीन के इस निराले गांव का नाम भी कुछ अटपटा सा है, यानी जिसी कियाओ गांव। बड़े पैमाने पर snake farming करने के कारण जिसी कियाओ गांव को snake विलेज के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, जैसे ही आप चीन के इस गांव का नाम गूगल पर डालेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ सांपों की खेती कितने बड़े पैमाने पर की जाती है। दरअसल यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय अन्य लोगों से कुछ अलग है, क्योंकि यहाँ के लोग snake farming करके खूब कमाई कर रहे हैं। यहाँ सांप लोगों की आमदनी का मुख्य स्रोत है। इस गांव की जितनी आबादी है उससे कहीं ज्यादा यहाँ सांपों को पाला जाता है। बेशक आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगे, लेकिन यहाँ की आबादी करीब एक हजार है और यहाँ पर व्यक्ति साल में कम से कम तीस हजार सांप को पालता है। इस अनोखे गांव में हर साल करीब तीस लाख से भी ज्यादा सांपों की फार्मिंग की जाती है। बता दें कि यहाँ कोई आम सांप की खेती नहीं होती, बल्कि जहरीले सांपों की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। इस गांव के लोगों की दोस्ती लोगों से कम और सांपों से ज्यादा है, क्योंकि इस गांव में लगभग हर दूसरा शख्स इस काम से जुड़ा हुआ है। यहाँ के लोग किंग कोबरा और पाइथन जैसे खतरनाक सांपों के साथ ही रहते हैं। जहां हमारे देश में बच्चों के पैदा होने के बाद उसे खेलने के लिए खिलौने दिए जाते हैं, वहीं चीन के इस गांव में पैदा होते ही बच्चे सांप के साथ खेलने लगते हैं। यहाँ सांप ही उनके अच्छे दोस्त होते हैं और सांप को फैमिली का ही एक हिस्सा माना जाता है। अगर कोई साधारण इंसान इन सांपों को देख ले तो उसकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है, लेकिन यहाँ के लोगों को सांपों से जरा भी डर नहीं लगता। कहते हैं कि यहाँ सांपों की खेती के अलावा इनकी पूजा भी होती है। यहाँ snake farming पर सांप के मांस और जहर को मार्केट में ऊंचे दामों में बेचा जाता है। यहाँ के लोग सांपों के अंग बेचकर बढ़िया मुनाफा कमाते हैं, जैसे कि चीन में सांप के मीट की काफी डिमांड है, इसलिए इस गांव में सांपों की खेती मुख्य रूप से की जाती है। दोस्तों, हैरानी की बात है ना कि यहाँ के लोग सांप की पूजा भी करते हैं और उनका मीट भी चाव से खाते हैं। इतना ही नहीं, चीन के लोग नाश्ते में सांप का सूप भी पीना पसंद करते हैं। आपको बता दें कि बाजार में सांप के जहर की भी बहुत डिमांड है, इसलिए इसकी कीमत भी बहुत ज्यादा है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सांप के एक लीटर जहर का क्या दाम होगा? <laughs> मैं बताता हूँ, लगभग साढ़े तीन करोड़ रुपए। जी हाँ, ये सच है। सांप के अंगों का इस्तेमाल दवाई बनाने के लिए भी किया जाता है, जैसे ताकत बढ़ाने वाली दवाइयां, लकवा ठीक करने वाली दवाइयां और कैंसर के इलाज में काम करने वाली दवाइयां इत्यादि। दोस्तों, इस छोटे से गांव में ही करीब सौ snake फार्म है। जी हाँ, आपने सही सुना, सौ snake farms. इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी खतरनाक जगह होगी। यहाँ सांपों को पालने के लिए लकड़ी और शीशे के छोटे-छोटे बक्सों में सांपों को रखा जाता है। जब सांप के बच्चे अंडों से निकलकर बड़े होते हैं तो उन्हें एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर दिया जाता है। इन्हें प्लास्टिक के थैले या डिब्बे में बंद करके दूसरी जगह पहुंचा दिया जाता है।
फार्म हाउस के बाद सांप को कसाई खाने में पहुंचाया जाता है, जहां सबसे पहले सांपों का जहर निकाला जाता है और फिर उसका सिर काट दिया जाता है। फिर उनका मीट अलग कर दिया जाता है। सांप की चमड़ी को निकालकर उसे सुखाया जाता है और उससे बैग, पर्स इत्यादि सामान तैयार किए जाते हैं। अब बात करते हैं कि snake farming की शुरुआत कैसे हुई। दोस्तों, बेशक इस बात में कोई शक नहीं है कि चीन के भोजन में सांप से बनी रेसिपी शामिल है, लेकिन यहाँ के लोग सांप को खाने के लिए कम बल्कि उनसे दवाइयां बनाने के लिए उन्हें पैदा करते हैं, यानी snake farming करते हैं। आपको बता दें कि चीन के लोग अपनी परंपरा चिकित्सा पद्धति पर काफी यकीन रखते हैं। यहाँ के लोग पेड़ पौधे और जंगली जानवरों की मदद से ट्रीटमेंट करते हैं। बता दें कि सांप से स्किन डिजीज के इलाज का सबसे पहला उल्लेख 15वीं शताब्दी में मिलता है। उस वक्त चीन में स्किन की समस्याओं का इलाज करने के लिए सांप की चमड़ी का उपयोग किया जाता था। सांप की स्किन की लुगदी बनाकर उसे लगाया जाता था। फिर धीरे धीरे कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए भी सांप का इस्तेमाल किया जाने लगा। बताते हैं कि इलाज के वक्त हार्ट पेशेंट को सांप का जहर दिया जाता है। कुछ लोगों का तो यहाँ तक मानना है कि अगर सांप से तैयार दवाई को शराब पीने से पहले लिया जाए तो लिवर पर शराब का असर नहीं होता है और पीने वाला शख्स भी स्वस्थ रहता है। चीन में सांपों के जहर से औषधि बनाने का एक किस्सा ये भी सुनने को मिलता है कि एक बार साल 1918 में यहाँ स्पेनिश फ्लू भयंकर रूप से फैल गया था। तब इसके इलाज के लिए सांप के तेल से एक दवा तैयार की गई। इस दवाई से इस बीमारी के इलाज का दावा किया जाता है। वहीं चीन के जिकिसिया गांव में snake farming की परंपरा साल 1980 में शुरू हुई थी। यहाँ snake farming करने वाले शख्स का नाम है येंग होंग चेंग। इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। दरअसल येंग एक किसान था जो एक बार काफी बीमार पड़ गया और इलाज के लिए उसके पास पैसे तक नहीं थे। तब उस शख्स ने अपने इलाज के लिए एक सांप पाला और उससे दवा बनाकर तैयार की। सांप से बनी इस दवा से यंग ठीक हो गया और वो समझ गया कि इसके कारोबार में खूब मुनाफा है, तो क्यों ना snake farming की जाए। तभी से यंग ने snake farming का अपना मुख्य रोजगार बना लिया। जब गांव के अन्य लोगों ने इन्हें सांपों की खेती करते देखा तो उन्होंने भी इसे अपना रोजगार बना लिया और इस तरह पूरा का पूरा गांव खेती करने में जुट गया। आखिर कैसे की जाती है snake farming? दोस्तों, यहाँ के लोग सांप को बिल्कुल ऐसे पैदा करते हैं जैसे हमारे यहाँ किसान खेतों में फसल उगाते हैं। सांप पैदा करने के लिए यहाँ के लोग सांपों की प्रजनन पद्धति को अपनाते हैं। इस दौरान सबसे पहले सीजन में सांपों का प्रजनन कराया जाता है। जब सांप पैदा हो जाते हैं तो उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया जाता है, फिर उन्हें बाजार में बेच दिया जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस गांव में चीन के अलावा अन्य देशों में जैसे अमेरिका, जर्मनी, रूस और साउथ कोरिया आदि में बड़े व्यापारियों द्वारा सांपों को भेजा जाता है। हालांकि जब कोरोना महामारी आई तब से चीन में सांप के इस व्यापार में कुछ कमी आई है, क्योंकि इस बीमारी के चलते न जाने कितने लोगों की जान चली गई। दोस्तों, अगर इसी तरह से चीन और अन्य देश अपने फायदे के लिए एक बेजुबान जानवर को यूं ही मारते और काटते रहे तो एक दिन धरती से सांपों का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। दोस्तों, हमें प्रकृति से ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, अन्यथा वो दिन दूर नहीं जब मानव अस्तित्व पर भी खतरा मंडरा सकता है।
आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। फिर मिलेंगे आपसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।